दोस्तो स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वेकेंसी के साथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिप्योमा और बी बी टेक वालों के लिए वेकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपकी जूनियर इंजिनियर पोस्ट पर वेकेंसी रहेगी लगबग सभी ब्रांचों को यहाँ पर इलिजबल किया गया है आपकी डारेक्ट भरती रहेगी कोई भी एक्जाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एक्जाम ने संफीस लगेगी बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फोम में आपको जो आप सब्डेट मिलते रहें इसके साथ ही आप टेलिग्राम चैनल और वोक्ट सब्ग्रूप को भी जवाइन कर लीजिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ये नोटिस आपका सापूर जी पालन जी की तरफ से निकाला गया है यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोजिशन्स पर वेकेंसी है यहाँ पर डिप्लोमा और बीवी टेक वाले लीजबल रहेंगे इन सभी पोस्टों में अपलाई करने के लिए आपके पास वर्क एक्सपिरियंस होना चाहिए वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी दिल्ली, बिहार, जहार खंड, MP और लद्दाख रहने वाली है वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है कॉंट्रेक्ट, एडिनिस्ट्रेटर के लिए, प्लानिंग इंजिनियर और बिलिंग इंजिनियर के लिए क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने B.E.B. टेक किया है सिविल इंजिनिरिंग में आपके पास 5 येर कावर के एक्सपिरियंस है अगली वेकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है B.E.S. इंजिनियर के लिए अगर आपने डिपलोमा किया है सिविल इंजिनिरिंग में या फिर आपने B.E.B. टेक किया है civil engineering में आपके पास six year cover के experience से आप यहाँ पर apply कर पाएंगे next vacancy यहाँ पर आपकी रहने वाली है execution में manager और engineer पोस्टों पर vacancy रहेगी यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने diploma या फिर b.b.take किया है civil engineering में आप यहाँ पर apply कर पाएंगे अगर आपने b.b.take किया है mechanical या फिर electrical engineering में आप यहाँ पर apply कर पाएंगे अगर आपने b.b.take किया फिर diploma किया है civil engineering में आपके पास six year cover के experience से आप यहाँ पर apply कर पाएंगे next vacancy यहाँ पर आप कि रहने वाली है engineer फॉर्म वर्ग के लिए next vacancy यहाँ पर आपके रहने वाली है इंजीनियर, structural steel, fabrication and erection work के लिए और last vacancy यहाँ पर आपके रहने वाली है इंजीनियर, plant and machinery के लिए qualification में आपको बताया है अगर आपने B.B.T. या फिर diploma किया है civil engineering में आप यहाँ पर eligible रहेंगे या फिर आपने diploma या B.B.T. किया है mechanical और electrical engineering में आपके पास six year cover के experience से आप यहाँ पर eligible रहेंगे apply process यहाँ पर आपका online रहने वाला है अगर आप इन पोस्टों के लिए interested होते हैं इसके लिए आपको करना क्या है आपको अपना update CV लेना है और भेज देना है इनकी official email पर इसके साथ यहाँ पर subject line में लिख देना है कि आप यहाँ पर किस post के लिए apply कर रहे हैं तो जैसी भी जानकारी आप यहाँ पर अपने application form में प्रवाइट करेंगे उसके हिसाब से ही सोट लिस्ट करके यहाँ पर आपको इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा इंटरेस्टल और इलिजबल कंडिडेट यहाँ पर apply कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए thank you शुक्रिया